दोस्तों, भारतीय रेलवे के द्वारा भिलाई के चरोदा में 50 मेगावाट का सोलर प्लांट स्थापित किया गया, जो डेडिकेटेड ट्रेनों को चलाने के लिए रहेगा। इस प्लांट के लग जाने से भारतीय रेलवे को प्रति वर्ष 360 करोड़ रुपए की बचत होगी। दोस्तों, बचत इसलिए होगी क्योंकि जो सोलर प्लांट होते हैं वह सूरज की रोशनी को सीधे इलेक्ट्रिसिटी में बदल देते हैं। दोस्तों, इस प्लांट का इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री के द्वारा 24 फरवरी को किया गया। यहां पर प्रधानमंत्री के द्वारा सिर्फ भारतीय रेलवे ही नहीं बल्कि आम पब्लिक को भी प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत पूरे भारत में एक करोड़ लोगों को अपने घरों की छतों पर सरकार के द्वारा सब्सिडी देकर सोलर पैनल लगवाया जा रहा है, जिससे यहां पर लोगों को 300 यूनिट फ्री बिजली मिलेगी। दोस्तों, इसके लिए सरकार के द्वारा पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। दोस्तों, जिस प्रकार से इस योजना का एम है कि एक करोड़ घरों की छतों पर सोलर पैनल को लगाना, तो आप सबके मन में यह सवाल जरूर आएगा कि फिर इसके लिए Best Solar Module कौन सा रहेगा, क्योंकि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना में यह साफ बताया गया है कि सरकार के द्वारा सब्सिडी केवल dcr solar module पर ही मिलेंगे। दोस्तों, डीसीआर का मतलब होता है डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट, मतलब कि वह सोलर पैनल जिसका सोलर मॉड्यूल और सेल सिर्फ और सिर्फ इंडिया में मैन्युफैक्चर किए गए हों, सरकार के द्वारा सब्सिडी सिर्फ उन्हीं पैनल पर मिलेगी। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे टॉप पर आता है वारी कंपनी का सोलर मॉड्यूल, क्योंकि वारी इंडिया का एक largest solar panel manufacturer company है जिसका रेपुटेशन सोलर सिस्टम के क्षेत्र में टॉप। तो वारी कंपनी के पास 12 गीगावाट क्षमता के अत्याधुनिक उच्च गुणवत्ता वाले सोलर मॉड्यूल को निर्माण करने की क्षमता है, जो यह सुनिश्चित करता है कि यह प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना की मांग को प्रभावी ढंग से पूरा कर सकता है। वारी कंपनी अलग-अलग प्रकार के सोलर मॉड्यूल जैसे कि poly, mono, bifacial, half cut type के सोलर पैनल को बनाकर लोगों की जरूरतों को पूरा करता है, जिसका इस फील्ड में 34 साल का अनुभव है, जिसके कारण वारी कंपनी अब तक 1.5 लाख घरों की छतों पर सोलर पैनल लगा चुकी है और लगभग 20 देशों में अपना सोलर मॉड्यूल एक्सपोर्ट कर रही है। दोस्तों, वारी कंपनी के सोलर पैनल की इन्हीं खूबियों को दिखाने के लिए मैंने एक 540 वाट का बाईफेशियल मोनोपर्क पैनल मंगवाया है। तो चलिए देखते हैं कि यह पैनल बाकी सारे मॉड्यूल से कैसे अलग है। तो सबसे पहले बात करें इसके पैकिंग की, तो आप देख सकते हैं कंपनी के द्वारा कितने बेहतरीन तरीके से इसे पैक करके भेजा गया है, जिसे ट्रांसपोर्ट पे इसके कोई भी पार्ट डैमेज होने का चांस ना हो। तो इसे चलिए फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर वारी का एक ब्रांडिंग मिलेगा और इसके बॉक्स को जैसे ही हम ओपन करते हैं तो आप इस मॉड्यूल को देख सकते हैं।
दोस्तों, इस पैनल की जो लंबाई है साढ़े सात फीट है और चौड़ाई पौने चार फीट है। दोस्तों, यह पैनल एक M ten cell half cut technology mono PERC bifacial panel है, जिसका मतलब यह हुआ कि यह आगे और पीछे दोनों साइड से बिजली को बना सकता है। और अगर इस पैनल के आधे भाग पर छाया रहे तब भी यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन होता रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पर एम टेन का मतलब यह हुआ कि ये जो आप बस बार देख रहे हैं इसमें दस बस बार दिए गए हैं। दोस्तों, यह जो है enhance crack tolerance MBB module है, जिसका ग्लास बर्फबारी में भी नहीं टूटता है। और इस पैनल में IP68 waterproof junction box और कनेक्टर दिए गए हैं, जो सालों साल तक पानी में खराब नहीं होंगे। दोस्तों, इन्हीं सब खूबियों के चलते कंपनी के द्वारा इस पैनल पर 12 साल की प्रोडक्ट वारंटी और 30 साल की आउटपुट वारंटी दिया जा रहा है। दोस्तों, इस पैनल की इफिशियंसी को मेजर करने के लिए सबसे पहले हम इसके वोल्टेज और करंट को मेजर करते हैं, जिससे हमें इसका आउटपुट पता चल सके। तो अभी दोपहर के लगभग ढाई बज रहे हैं और धूप थोड़ा कम है। तो सबसे पहले अगर हम इसके वोल्टेज को मेजर करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो है 46.9 वोल्ट है और इसका जो करंट है वह 12.75 है। दोस्तों, अगर हम इसके करंट और वोल्टेज का मल्टीप्लाई करें तो ये लगभग 597 आता है, जो कि लगभग 600 वाट के बराबर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह एक 540 वाट का पैनल जो कि अभी लगभग ढाई बजे 600 वाट का आउटपुट दे रहा है, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपना परफॉर्मेंस कर रहा है। तो अगर आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत अपने घर की छतों पर सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो मैं आपको बेशक जो है रिकमेंड करूंगा कि आप वारी के साथ जाइए, क्योंकि इसका आउटपुट और इफिशियंसी जो है वह बहुत ही बढ़िया होती है। दोस्तों, इस पैनल को इंडिया में ही बनाया गया है, जिससे यह प्रधानमंत्री का इनिशिएटिव मेक इन इंडिया के उम्मीद पर खरा उतरता है। वारी कंपनी को गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड कंपनी की लिस्ट में शामिल किया गया है। तो अगर आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत अपने घरों पर सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो आप बेशक वारी के साथ जाइए, जिससे यहाँ पर आपको सरकार के द्वारा जो सब्सिडी मिलने वाली है उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो और वो आप बड़े आसानी से आपको यहाँ पर मिल सके। दोस्तों, इस सोलर पैनल को ऑनलाइन आप वारी की खुद की वेबसाइट shop dot Waaree dot com से बड़े ही आसानी से खरीद सकते हैं, जहां पर वारी कंपनी के और भी बहुत सारे प्रोडक्ट है जो आपके जरूरत के हिसाब से उन्हें भी आप परचेस कर सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर लिखिएगा। पैनल आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।